Tirupati मंदिर के प्रसाद में मिलावट का है ये मामला और जब से ये खबर सामने आई है हड़कंप मचा हुआ है। मंदिर के प्रसाद में जानवरों की चर्बी की मिलावट की खबर, फिर लैब रिपोर्ट में मछली का तेल, जानवरों की चर्बी का जिक्र हुआ है। जो लैब रिपोर्ट सामने आई है उसमें ये जिक्र किया गया है कि हाँ, प्रसाद में मिलावट हुई है, मछली का तेल, Fish Oil और जानवरों की चर्बी मिलाई जाती थी। ये रिपोर्ट ऐसा दावा कर रही है। मुख्यमंत्री Chandrababu Naidu ने पूर्व की सरकार, रेड्डी सरकार पर आरोप लगाया है। रेड्डी सरकार के दौरान प्रसाद में मिलावट हो रही थी लेकिन उसको रोका नहीं गया। लेकिन Jagan Mohan Reddy ने Chandrababu Naidu के जितने भी आरोप थे उनको खारिज करते हुए कहा कि ओछी राजनीति हो रही है राज्य में। तो ये इस वक्त की बड़ी खबर है क्योंकि करोड़ों जो भक्त हैं उनकी आस्था का सवाल है। जब से ये खबर सामने आई है, राज्य के मुख्यमंत्री और उप मुख्यमंत्री ने ये बात कही है कि प्रसाद में, Laddu के प्रसाद में Fish Oil और चर्बी मिलाई जाती है और वो भक्तों को प्रसाद बांटा जाता है। तब से कहीं ना कहीं उस आस्था को ठेस लगी है और राज्य में सियासत भी चरम पर है। ये इस वक्त की बड़ी खबर है और आज हम इस खबर का वैज्ञानिक विश्लेषण भी करने वाले हैं। केजे श्रीवत्सन, सबसे पहले आपके पास आते हुए, ये करोड़ों भक्तों की आस्था का सवाल है और जब से ये खबर सामने आई है कि प्रसाद में मिलावट, Fish Oil और रिपोर्ट भी ऐसा दावा कर रही है कि चर्बी की भी मिलावट हुई है, तो उस आस्था को ठेस पहुंची है और राज्य में सियासत भी चरम पर है।
जी विपनेश, देखिए ये बात तो सही है कि Tirupati मंदिर आस्था का सबसे बड़ा धार्मिक केंद्र भी है। यहाँ पर हर रोज 50 से साठ हजार भक्त दर्शन के लिए जाते हैं और रविवार और शनिवार की बात की जाए तो 80 से 1 लाख भक्त तक यहाँ पर हर रोज दर्शन के लिए पहुंच जाते हैं। सबसे धनी मंदिर इसे कहा जा सकता है क्योंकि भक्तों की आस्था इस तरह से है कि तेरा तुझ पर अर्पण, इस तर्ज पर वे भगवान को दिल खोलकर चढ़ावा भी चढ़ाते हैं। अब जहां तक इस पूरी विवाद की बात है तो उसके लिए आपको समझना पड़ेगा साल 2020 की एक घटना पर। दरअसल पिछले 50 सालों से कर्नाटका सरकार के डेयरी फेडरेशन की जो नंदिनी कंपनी है वहां से Tirupati Balaji मंदिर को सब्सिडी रेट पर Laddu प्रसाद बनाने के लिए घी बेचा जाता था। यानी कि Tirupati मंदिर, तिरुमला Tirupati मंदिर प्रशासन कर्नाटक सरकार की नंदिनी जो डेयरी है वहां से घी खरीदती थी और वहीं से बनता था। अब दो साल 2020 में नंदिनी की ओर से साफ कह दिया गया कि वह उस सब्सिडी रेट पर अब और मंदिर प्रशासन को घी नहीं दे सकती है क्योंकि उसने उसे पशुपालकों को भी ज्यादा दूध के लिए पैसे देने पड़ रहे हैं। लेकिन Tirupati मंदिर प्रशासन मानने को तैयार नहीं हुआ और उसने साल 2020 में नया टेंडर जारी कर दिया घी खरीद के लिए। और घी भी कितना खरीदा जाता विपनेश, इसका अंदाजा इसी बात से लगाया जा सकता है कि छह महीने में चौदह टन घी Laddu प्रसाद बनाने के लिए खरीदा जाता है, यानी कि इतनी बड़ी मात्रा में। और जिस कंपनी ने साल 2020 में घी खरीदने का टेंडर लिया, उसी कंपनी के द्वारा सप्लाई घी को लेकर यह पूरा बवाल सामने आया है। कहा जा रहा है कि नंदिनी जिस तरह की शुद्ध घी देती थी, उस तरह की शुद्ध या प्यूरिफाइड घी यह कंपनी प्रोवाइड नहीं करवा पा रही है। और जब इसे लेकर एक लैब की रिपोर्ट आई तो उसका जिक्र बुधवार को आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री Chandrababu Naidu ने भी किया और कहा कि इस मिलावटी घी जिसमें फैट के अंश मिले हैं, मछली के तेल की बात की पुष्टि हुई है, तो उस तरह की लैब रिपोर्ट आई है, यानी कि Laddu प्रसाद के लिए जो घी यूज किया जा रहा था वह मिलावटी घी था। अब आपको एक बात समझनी होगी, यदि साइंटिफिक तरीके से देखा जाए, जो भी गाय का दूध निकलता है उसमें फैट तो होता है, घी बनाते वक्त भी फैट का पूरा इस्तेमाल होता है, यानी कि बाजारों में जो घी मिलता है, आप और हम जिसका उपयोग करते हैं, वह शुद्ध घी नहीं कहा जा सकता, कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ फैट उसमें फैट का अंश रहता है। तो वही घी सप्लाई कर रही थी और उसी शुद्धता को लेकर यह पूरा बवाल भी सामने आया है कि क्यों इस तरह का घी मंदिर में जो करीब 300 साल से Laddu प्रसाद वितरण का काम किया जा रहा था।
ठीक है, ओके, आप नजर बनाए रखिएगा, हम लौटेंगे आपके पास। एक।